हेलो फ्रेंड, राधे राधे। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे गाजर का मीठा। खाने का मन करे तो गाजर को इस तरह से आप बना सकते हैं। गाजर का हलवा तो आपने खूब खाया होगा, लेकिन एक बार आप हमारे तरीके से बना के देखें, गाजर का हलवा खाना भूल जाएंगे। इसके लिए हमने ये गाजर ले लिया है। अब हम गाजर को पहले छील लेंगे और ये बहुत ही झटपट बन भी जाता है और खाने में ही बहुत टेस्टी लगता है और इसे आप गर्मा गर्म खाइए। ये हमने छील लिया है और इसके आगे पीछे के हिस्से को हम थोड़ा थोड़ा कट कर लेंगे। इस तरह से हमने सारे गाजर को कट कर लिया है और गाजर को हमने धो भी लिया है। अब इसे हम बीच से कट लगाएंगे। कट लगाने के बाद इस तरह से हम इसे पतला पतला कट कर लेंगे। आपको जितने बड़े साइज का चाहिए उतना बड़ा आप इसे पतला पतला कर लीजिए। और इस तरह से हमने सारे गाजर को पतला पतला कर लिया है। और ये हमने कुकर ले लिया है। कुकर में हमने थोड़ा सा घी डाल दिया है और इसमें हम डालेंगे गाजर को। और पानी का इस्तेमाल हम बिल्कुल नहीं करेंगे। ये हमने एक गुड़ ले लिया है। गुड़ को हम टुकड़े टुकड़े में करके इस कुकर में हम डाल देंगे। हाथों से मैश कर ले गुड़ को और इसे छोटे छोटे टुकड़े में करके गुड़ को डाल दें। ये देखिए हमने डाल दिया है। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाइए और वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहेगी और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और इस तरह से हमने सारे गुड़ को, एक पूरा साबुत गुड़ लिया था, उसको हमने इसमें कुकर में डाल दिया है। अब इसमें हमने जो कटा हुआ गाजर था वो गाजर को हम उस कुकर में डाल देंगे। पानी का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करेंगे। कुकर का हम ढक्कन लगा लेंगे। ढक्कन लगाने के बाद इसे हमने गैस चूल्हे पे रख दिया है और इसे हमें मीडियम फ्लेम पे एक सीटी बस लगाना है और फिर इसे हमें उतार लेना है। एक सीटी हमारा लग गया है और देखिए हमने कुकर गैस से नीचे उतार दिया और इस तरह से देखिए गुड़ मेल्ट हो गया है और गाजर बहुत अच्छे तरीके से गल गया है। अब इसे हम फिर से गैस चूल्हे पे रखेंगे क्योंकि ये पानी पानी जैसा सा लग रहा है गुड़, और इसे हम अच्छे तरीके से सुखाएंगे।
इसको ज़्यादा नहीं सुखाना है, बस थोड़ा सा इसका गुड़ है जो थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। और ये देखिए अभी भी पानी लग रहा है और इस तरह से इसे हम बीच बीच में चलाते रहेंगे। और देखिए गुड़ हमारा एकदम थिक हो गया है। अब इसे हम ठंडा करके एक कटोरी में निकालेंगे और इस तरह से हमारे गुड़ और गाजर का मीठा तैयार हो गया है। इसे आप एक बार ज़रूर बनाएं हमारे तरीके से। आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें और इसे अपने फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। और ये देखिए हमारा गाजर का मीठा टेस्टी तैयार हो गया है। और इसे खाने के बाद आप गाजर का हलवा खाना भूल जाएंगे। और जिसको शुगर की प्रॉब्लम हो उसे ज़रूर खिलाइए, क्योंकि ये गुड़ का बना हुआ है और बहुत ही टेस्टी बना है। इस तरह से ये गाजर का मीठा तैयार हो गया है। और इसे आप अपने फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।